Everyone, welcome to ASUPPSC। मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम UPPSC mains 2021 के लिए Answer Writing Programme स्टार्ट कर रहे हैं। तो कल मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें, अ, टोटल 50 डेज का जो है प्लान है पूरा, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम अपना Answer Writing जो है उसको स्टार्ट करेंगे। तो आज ये डे 1 है, तो डे 1 का ये प्लान है और, अ, तो आप इसको देख सकते हैं। अ, सुबह जो है अराउंड 12 बजे के टाइम, तो, अ, रोज इसमें ये क्वेश्चन डलेगा। तो ये आज जो टॉपिक है वो जी एस वन हिस्ट्री का टॉपिक 1 टू 5 है। तो ये 3 क्वेश्चन थे और आपको इसको लिखना होगा और पोस्ट करना होगा, और इसका जो की पॉइंट्स है या अप्रोच है वो अराउंड 8 से 9 बजे के बीच आपको एक वीडियो मिलेगा। तो ये वर्ल्ड वॉर से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, और एक क्वेश्चन था इंडियन नेशनल आर्मी से रिलेटेड, और एक था कंट्रीब्यूशन ऑफ महात्मा गांधी। तो चलिए हम इन क्वेश्चंस को जो है डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ओके, तो पहला क्वेश्चन है what what was the philosophical of setting up the Indian National Army Azad Hind Fauj by Netaji Subhash Chandra Bose. तो, अ, क्वेश्चन ये है कि फिलोसॉफिकल बेसिस क्या था आईएनए को एस्टैब्लिश करने का बाय नेताजी सुभाष चंद्र बोस। तो 125 वर्ड का जो है ये 125 वर्ड का जो है क्वेश्चन है ये, और इसमें आपको ये लिखना होगा। तो सबसे पहले इसकी अप्रोच क्या रहेगी, तो क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल प्लेन क्वेश्चन है, फ-, अ, फिलोसॉफिकल बेसिस मांगा है, एक पार्ट में लिखना होगा कि, अ, फिलोसॉफिकल बेसिस क्या है, उसको डिस्कस करना होगा। तो सबसे पहले जो हम क्वेश्चन है उसकी शुरुआत जो है, अ, इंट्रोडक्शन से करेंगे। तो इंट्रोडक्शन से जो है क्वेश्चन की शुरू-, शुरुआत करेंगे। तो इंट्रोडक्शन में आप बेसिकली क्या करेंगे कि आईएनए के बारे में आप थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करेंगे कि ये एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है जो 1942 में स्टैब्लिश हुई और ये फॉर्म्ड हुई थी बाय कैप्टन मोहन सिंह और उनके साथ जो मेजर थे। तो इस तरह से आप एक जो है ब्रीफ इंट्रोडक्शन जो है आप इसको आईएनए से रिलेटेड जो है उसको दे देंगे। फिर उसके बाद बात आती है, अब देखो ये ध्यान रखना जो आप आंसर लिखो तो उसमें जो ये हेडिंग होती है इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन, ये लिखना नहीं होता है, ये सेल्फ अंडरस्टूड होता है कि हाँ ये आपने जो शुरू करा है वो इंट्रोडक्शन है, फिर आप बीच में आए तो वो बॉडी है लिख रहे हैं, फिर कंक्लूजन लिख रहे हैं। तो ये जो, ये जो इंट्रोडक्शन है ये लिखना नहीं होता है, ये मैं आपको जो समझा रही थी इसलिए मैंने ये, आ, सारे ये लेवल करे हैं। तो ये आपको नहीं लिखना है, आपको सीधे जो है आईएनए के बारे में थोड़ा सा आपको बेसिक बैकग्राउंड देना है, फिर उसके बाद आपको बॉडी पे स्विच करना है। तो बॉडी पे स्विच करें, आ, करेंगे तो बॉडी में हम क्या लिखेंगे कि जो बेसिकली एक थोड़ा सा जो है जो बॉस सुभाष चंद्र बोस हैं उससे रिलेटेड जो है आईएनए का बैकग्राउंड देंगे कि जो आईएनए है और जापानीज आर्मी है उनके बीच में एक डिसएग्रीमेंट हुआ और उस डिसएग्रीमेंट की वजह से जो है सुभाष चंद्र बोस ने जो है आईएनए की लीडरशिप जो है वो संभाल ली। तो आईएनए की लीडरशिप संभाल ली, तो ये हम इसमें लिखेंगे। फिर बात आती है क्वेश्चन, अब जो है मेन डिमांड ऑफ क्वेश्चन क्या है, मेन डिमांड ऑफ क्वेश्चन है philosophical basis of setting of INA. तो आईएनए का जो फिलोसॉफिकल बेसिस है सेटिंग का, वो हम इसमें अब डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया फिलोसॉफिकल बेसिस क्या है। बेसिकली इसने जो है आर्म्ड इंडियन नेशनलिज्म है उसकी ग्रोथ करी। uh, ये फिलोसॉफिकल है, मतलब uh, जितना भी इंडियन नेशनलिज्म है इससे पहले जो है वो इतना आर्म्ड नहीं था, लेकिन आईएनए ने जो है इसको एनकरेज किया और इसकी जो है ग्रोथ करी। तो ये इसका फिलोसॉफिकल बेसिस एक ये हो गया। दूसरा हो गया बेसिकली ऑफिशियल पर्पस क्या था आईएनए का। आईएनए का ऑफिशियल पर्पस ये था कि जो आ, वो इंडिया को एड करेगा in liberating India from British, मतलब इंडिया को एड करना in liberating India from British. फिर बोस जो सुभाष चंद्र बोस हैं उनको ये भी पता था कि India can not be liberated unless the campaign launch outside India, मतलब इंडिया जो है तब तक लिबरेट नहीं हो सकता जब तक एक कोई कैंपेन है वो इंडिया से बाहर जो है वो लॉन्च ना हो। और ये सारी जो आ, ये सारी जो सक्सेस है वो सुभाष चंद्र बोस को वो तब मिली जब ब्रिटिश एनिमीज जो है वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जो ब्रिटिश एनिमीज बने, तो वहां से ये सारी सक्सेस जो है ऑब्टेन हुई, क्योंकि जो बॉस हैं उन्होंने जो जो एनिमीज थे उनके साथ एलाय करके इसमें मतलब आईएनए का जो है फॉर्मेशन किया। तो ये ऑब्टेन हुआ जो ब्रिटिश एनिमीज थे ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू जो फॉर्म्ड हुए थे, वहां से ये सारा चीज फिलोसॉफिकल जो बेसिस है वो ऑब्टेन हुआ। फिर उसके बाद क्या हुआ कि गदर रेवोल्यूशनरीज हुए थे वर्ल्ड वॉर वन के अराउंड, तो उसका जो फेलियर हुआ उसको भी जो सुभाष चंद्र बोस हैं, एस सी बोस हैं, उन्होंने उसको उसकी वजह से भी उन्होंने सोचा कि जो फोकस है वो आउटसाइड इंडिया होना चाहिए। मतलब गदर ने जो है, गदर रेवोल्यूशनरी ने उनको और इन्फ्लुएंस किया कि जो फोकस है वो आउटसाइड इंडिया होना चाहिए। सुभाष चंद्र बोस जो है वो बिलीव करते थे कि एक मिलिट्री कैंपेन जो conducted in East Asia would be immense in India. तो मतलब अगर ईस्ट एशिया में कोई भी मिलिट्री कैंपेन कंडक्ट हो रही है वो इंडिया के लिए जो है बहुत फायदेमंद साबित होगी।
फिर बेसिकली नेताजी ने जो है एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी को यूटिलाइज किया जो उनको वर्ल्ड वॉर टू के अराउंड जो उनको प्रेजेंट हुई थी टू इंडियंस। तो ये जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उनको उन्होंने ग्रैब किया और आईएनए की जो है वो फॉर्मेशन की, मतलब फॉर्मेशन मतलब लीडरशिप आईएनए की संभाली। और बॉस का क्या मतलब कि जो उनका फोकस था कि गवर्नमेंट है, जो गवर्नमेंट है वो फ्री इंडिया की गवर्नमेंट होनी चाहिए। उन्होंने एक provisional government of Azad Hind भी फॉर्म किया इसी बेसिस पे कि provisional government of Azad Hind. और फिर उसके बाद अक्टूबर 24 1942 में वो as a head of provisional government बन गए और उन्होंने जो आपका ब्रिटेन है उसके ऊपर एक वॉर डिक्लेयर कर दिया। अब बात आती है कंक्लूजन की। तो इस पूरे जो क्वेश्चन है उसको आपको सम अप करना है और इसमें आपको कंक्लूजन लिखना होगा। तो ये जो हेडिंग है वो नहीं लिखनी होती है, सीधे आप जो है नेक्स्ट पैरा से, ये तो आपने इंट्रोडक्शन लिखा है एक पैरा में, फिर उसके बाद आपने पॉइंट्स लिख दिए। देखो पॉइंट्स में ऐसे डैश डैश मत लगाना, नंबरिंग करना उनकी वन टू थ्री, और नंबरिंग जो है वो मार्जिन के अंदर ही होनी चाहिए। नंबरिंग जो है मार्जिन के अंदर होनी चाहिए, मार्जिन के इधर नंबरिंग मत करना, तुम नंबरिंग मार्जिन के अंदर ही रखना। फिर उसके बाद कंक्लूजन है, कंक्लूजन ये नहीं लिखना होता है। तो कंक्लूजन में बेसिकली क्या हुआ कि आप इसको कंक्लूड कर देंगे कि in spite of the principle of violence, जो मतलब प्रिंसिपल थे बॉस के, मतलब आर्म्ड इंडियन आर्मी के और इन सब चीज़ के, लेकिन बॉस जो grand scheme of liberation high idealism through INA, उसने जो है इंडिया को बहुत इंस्पायर किया और उसने एक क्रिएट किया एक living example for the future of the free India which inspired the freedom fighter till end. तो उन्होंने एक बेस रखा जो एक लिविंग एग्जाम्पल बना और उसने जो है फ्रीडम फाइटर्स जो हैं उनको जो एंड तक, जब तक हमें आज़ादी नहीं मिली और उसको फ्रीडम फाइटर्स को जो है इंडिया को फ्री करने के लिए वो तब तक उन्होंने इंस्पायर किया। तो ये जो है ये आंसर हो गया आपका। आपने इंट्रोडक्शन लिखा, फिर उसके बाद फिलोसॉफिकल बेसिस जो बॉडी थी, एंड फिर उसके बाद कंक्लूजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है World War One link to global event in profound way with the reaching consequences, discuss by giving suitable example. तो बेसिकली वर्ल्ड वॉर वन के बारे में पूछा है कि linked India to a global event. तो इसमें जो है आपको ग्लोबल इवेंट के बारे में बात करनी है कि इंडिया को जो है ग्लोबल इवेंट से क्या-क्या लिंक किया। तो मतलब इसमें बेसिकली आपका इंडियन इवेंट के बारे में बात नहीं करनी है कि आप इंडियन इवेंट के बारे में जैसे रॉयल एक्ट हो गया और ये सब हो गया, इन सब के बारे में बात नहीं करनी है। आपको बेसिकली बात करनी है ग्लोबल इवेंट के बारे में। तो वर्ल्ड वॉर वन जो लिंक्ड करता है India to the global event with far reaching consequences, discuss the suitable example. Example के साथ आपको डिस्कस करना है।
200 वर्ड का क्वेश्चन है तो 200 वर्ड के क्वेश्चन में आपको जो है पे, पेज लिख के आने होते हैं कम से कम 2.5 से 2.775 कम से कम इतने पेज आप जो है उसको लिख के आइए 200 वर्ड्स में। तो देखो इसकी अप्रोच दो तरीके से हो सकती है कि आपने जो है पहले इंट्रोडक्शन लिखा इंट्रोडक्शन लिखा, फिर उसके बाद बॉडी में आपने क्या करा, बॉडी में इसको बॉडी को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, सोशल, इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल। मतलब आ, कि सोशल कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए, इकोनॉमिक क्या हुए, पॉलिटिकल क्या हुए। तो जैसे सोशल हो गया कि आपकी जो एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस बढ़ गई मतलब इंडियन लोगों के अंदर। इकोनॉमिक क्या हो गया कि स्टैब्लिशमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज हो गई। पॉलिटिकल का हो गया कि ब्रिटिश सुपीरियरिटी को जो है उसने एंड किया, रशियन रिवोल्यूशन से हमारी इंडिया इंस्पायर्ड हुई। तो ये सारी चीज़ें जो है एक सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। आप या तो ऐसे लिख सकते हैं या सिंपल आप इंट्रोडक्शन लिखें और फिर सीधे आप जो है उस पर कॉन्सिक्वेंसेस पे स्विच हो जाएं। तो इंट्रोडक्शन में एक शॉर्ट पैरा लिखना होगा कि पहले आप जैसे वर्ल्ड वॉर वन के बारे में बता दें कि वर्ल्ड वॉर वन जो है 1940 से 18 में हुआ, ग्रेटेस्ट वाटरशेड है और ट्वेंटी सेंचुरी जियो पॉलिटिकल हिस्ट्री, और इसके अंदर जो है मिलियंस मिलिट्री पर्सनल मोबिलाइज्ड हुए, बहुत सारे लोगों ने, मिलियंस लोगों ने जो है अपनी लाइफ लॉस करी, सिविलियंस पे इम्पैक्ट पड़ा और ग्लोबल इकोनॉमी और डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर जो है उस पर इम्पैक्ट पड़ा, वो चेंज हुआ। तो ये सारी चीज़ें जो है आप उसमें लिख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। फिर उसके बाद आई बॉडी की बात। तो बॉडी मैंने आपको बताया कि बॉडी या तो आप ऐसे लिख लो आ, तीन हेडिंग डाल के सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, या नॉर्मल आप सीधे आ, आप ऐसे ही लिख सकते हो। तो आप जैसे भी आपको ठीक लगे आप उसको लिख लेना। तो, तो हम बॉडी लिखने से पहले एक थोड़ा सा एक ब्रीफ बॉडी को स्टार्ट करेंगे कि इंडिया जो है, मतलब इंडिया के कंटेक्स्ट में लिखा जा रहा है तो हम थोड़ा सा एक कि इंडिया का पे इनिशियली क्या इम्पैक्ट पड़ा, उससे फिर क्या कॉन्सिक्वेंसेस हुए। तो इंडिया जो है एक ब्रिटिश कॉलोनी था जिसने बहुत ज़्यादा ह्यूज कंट्रीब्यूशन किया वॉर एफर्ट को, बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया। जो सोल्जर्स हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया, वो फाइट किया on the behalf of the allied forces, और इसके अंदर मैनी इंडियंस डाई हो गए। इंडिया ने जो है एक लार्ज लोन भी प्रोवाइड किया ब्रिटिश गवर्नमेंट को। तो ये वॉर का जो है बहुत एक सिग्निफिकेंट इम्पेक्ट रहा है आ, इंडिया के ऊपर, क्योंकि आपने सोल्जर्स लॉस्ट करे हैं, इंडियन लॉस्ट करे हैं, आपने लोन दिया है और ये सारी चीज़ें हुई हैं आपके। तो लेकिन साथ साथ में क्या हुआ कि इसने जो है इंडिया को जो है वर्ल्ड के पास भी लेके आया, मतलब it's brought the India closer to the world. तो ये कैसे लेके आया, अब हम इसमें अब ये लिखेंगे कि ये कैसे जो है ग्लोबली जो है इंडिया को पास लेके आया। देखो ग्लोबली की बात हो रही है, इसमें आप जो है बेसिकली वो चीज़ें नहीं लिखेंगे जो बिल्कुल इंडिया के कंटेस्ट में है, जैसे रॉल टेक और ये सारी चीज़ें ये नहीं लिखेंगे। तो बेसिकली जो वॉर है उसका सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट है और वो ब्रॉड करता है इंडिया को क्लोजर टू द वर्ल्ड। पहला क्या है, इसने एक मिथ को जो है वो एंड किया कि जो, अ, ब्रिटिश एम्पायर है, अ, वो सुपीरियर है। तो उसने इस मिथ को एंड किया कि ब्रिटिश एम्पायर सुपीरियर है, अ, क्योंकि, अ, जब आप वर्ल्ड वॉर वन के अंदर देखेंगे तो, अ, ब्रिटिश ने जो है बहुत सारी डिफीट को फेस किया था, तो उसने एक, अ, फीलिंग जो है इंडियंस के अंदर इम्बाइब करी कि ब्रिटिश जो है वो सुपीरियर नहीं है, उसको, अ, उससे मतलब we can fight with them, तो we can fight with them, तो उसकी सुपीरियरिटी की जो मिथ है उसको एंड किया। एक तरह की सेंस ऑफ इक्वलिटी भी, अ, उम, करी, क्योंकि, अ, जो फ्रे-, फ्रेंच और बेल्जियन, अ, सोल्जर्स थे उनकी वजह से, और जो ब्रिटिश रूल है उसके प्रति एक जो है इंडियंस के अंदर हेट्रेड भी क्रिएट हुआ। अ, जो फॉर्मेशन ऑफ यूएसएसआर से क्या हुआ, इंडिया के अंदर कम्युनिज्म का डेवलप हुआ, फॉर्मेशन ऑफ सीपीआई हुआ इसकी वजह से, और इंडियन रेवोल्यूशन तो आपको पता ही है कि इंस्पायर्ड है from the Russian revolution of 1917। तो ये जो है इस मेजर इम्पैक्ट जो है इंडिया के अंदर आया था वर्ल्ड वॉर वन से। फिर मार्क्सिज्म एंड सोशलिज्म जो है स्प्रेड हुआ during the world war one. इससे क्या हुआ कि बहुत सारे जो, अ, लोग थे, अ, अ, जो ये आइडियोलॉजी है वो बहुत सारे पीजेंट्स और वर्कर्स हैं उनको अट्रैक्ट करी और उनको जो है नेशनल, अ, मूवमेंट है उसका एक इंटीग्रल पार्ट बनाया। तो मतलब पहले, अ, मतलब जो पीजेंट्स और वर्कर्स थे they are not that much active in the national movement, but Marxism and socialism, uh, it spread during the world war one and make them the integral part of the, uh, national movement. फिर उसके बाद, अ, जो इंडियन है मतलब जो फाइटिंग आउटसाइड इंडिया कर रहे थे, जैसे यूरोप में हो गया, इजिप्ट में हो गया, तो बेसिकली जो सोल्जर है वो divided along the caste and religion line. तो सोल्जर जो है कास्ट और रिलीजन लाइन पे जो है डिवाइड हो रहे, तो इसकी वजह से उनको, उनको, अ, ये सारी चीज़ें उनको क्लोजर लेके आई और एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस उनके अंदर डेवलप्ड हुई कि मतलब we are together, we Indians are together, तो एक बिलोंगिंगनेस उनके अंदर, अ, डेवलप हुई। और ये, अ, यही सब वर्ल्ड वॉर वन के अंदर जो है एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई कि आप जो है इंडस्ट्रीज को, अ, जो है, अ, डेवलप कर सकते हो। तो बेसिकली जो वर्ल्ड वॉर वन है उसने कौन, अ, एक, अ, जो जनरल कॉमन इंडियन है उसको अवेकन किया कि आप जैसे आप दूसरी कंट्रीज के लिए, अ, लड़ रहे हैं, दूसरे नेशंस के लिए लड़ रहे हैं, अ, बट आप खुद जो है वो एक कॉलोनियल रूल के अंदर है, मतलब you are fighting for the different nation but you, uh, yourself is under the colonial rule. तो, अ, और इसकी वजह, अ, जो, अ, वर्ल्ड वॉर वन है इसने जो है इंडिया को ग्लोबल इवेंट के साथ, अ, जो है लिंक किया। इसकी वजह से क्या हुआ कि, अ, जो it setting up the tone for the future Indian national movement. तो रेवोल्यूशन ऑफ 1917 हो गया, तो ये सारी चीज़ें जो हो गया वी आर इंस्पायर्ड फ्रॉम, अ, जो ग्लोबल सिनारियो जो चल रहा था उसकी वजह से ये हम इंस्पायर्ड हुए और ये हमारे इंडियन नेशनल मूवमेंट में, अ, जो है वो साबित हुआ।
तो ये सारी चीज़ें जो है इस क्वेश्चन से रिलेटेड हैं। अगर आपको कुछ और पॉइंट्स लग रहे हैं या फिर आपको लग रहा है कि इसमें कुछ और इंप्रूवमेंट होना है या फिर ये भी पॉइंट लिख सकते हैं, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि हाँ हम क्या क्या और लिख सकते हैं, तो बाकी सारे लोग भी देखें। और बाकी तो अगर आप आंसर लिख के जो है वो ग्रुप पे भी पोस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, examine the contribution of Mahatma Gandhi in making the struggle for independence a mass movement. तो बेसिकली uh, इस क्वेश्चन बिल्कुल प्लेन क्वेश्चन है, uh, 125 वर्ड में लिखना है और इसमें बताना है कि कंट्रीब्यूशन ऑफ महात्मा गांधी, मतलब महात्मा गांधी का क्या कंट्रीब्यूशन था मास मूवमेंट में। देखो ये सिंपल क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का क्या कंट्रीब्यूशन था मास मूवमेंट में। तो इसको बताए करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, जैसे महात्मा गांधी का कंट्रीब्यूशन था स्ट्रगल ऑफ मास मूवमेंट में, तो इसका करने का तरीका क्या है, एक इंट्रोडक्शन दो कि महात्मा गांधी कब आए और क्या ये वो, शुरू का जनरल आइडिया दो। फिर उसके बाद जो है एक एक करके रिकॉल करते जाओ कि महात्मा गांधी ने जो फर्स्ट मूवमेंट कौन सा किया था, सेकंड कौन सा किया था, थर्ड कौन सा किया था, फोर्थ कौन सा, ये सारा सारा एंड तक जो है लिख लिख के फिर एक कंक्लूड कर दिया। तो कंट्रीब्यूशन तो वही होगा ना, महात्मा गांधी के जितने इवेंट थे उनको सबको लिख दिया जहां जहां महात्मा गांधी थे, और एक जो है कंक्लूजन उसको दे दिया। तो बेसिकली क्या है, examine the contribution of Mahatma Gandhi in making the struggle for independence and mass movement. तो इंट्रोडक्शन दिया कि गांधी जी 1915 में आए थे, उन्होंने एक साल जो है अलग अलग प्लेसेस को विजिट किया, फिर वहाँ से जो है उन, uh, उन्होंने जो है अपना टेक्निक्स जो है ग्रो और डेवलप करी कि पहले उन्होंने लोगों को देखा कि क्या क्या चल रहा है, क्या इंडिया में चल रहा है, उस तरह से उन्होंने अपने आप को डेवलप किया। फिर कॉन्ट्रीब्यूशन क्या था, कॉन्ट्रीब्यूशन महात्मा गांधी का क्या था, तो तो बेसिकली क्या कैंपेन किया अनटचेबिलिटी के अकॉर्डिंग, तो इसमें आप आ, जो बुक्स वुक्स हैं और ये सारी चीज़ें हैं वो सब मेंशन कर देंगे, एग्जाम्पल दे देंगे तो और ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट आएगा। तो ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। और फिर उसके बाद आ, एक सेकेंड, हाँ हाँ हाँ, फिर उसके बाद जो है आ, फिर आ, हाँ कैंपेन किया अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट, और फिर उसके बाद आ, आ, जो कॉटेज इंडस्ट्री है उनको भी बढ़ावा दिया, उनको भी स्टैब्लिश किया कि जैसे चरखा हो गया, स्पिनिंग व्हील हो गया, ये सब। और लोगों के अंदर जैसे कॉटेज इंडस्ट्री को जब उन्होंने बढ़ावा दिया तो उसके अंदर लोगों के अंदर एक नेशनलिज्म की जो है स्पिरिट डेवलप हुई, और साथ ही साथ में जो है लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिला। तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी किया, लोगों को एम्पावर भी किया, और उनके अंदर जो है नेशनलिज्म की जो फीलिंग है उसको भी डेवलप किया। आप ये देख सकते हैं चरखा का इतना ज़्यादा महत्व है कि चरखा जो है और फ्लैग ऑफ आईएनसी में, मतलब आईएनसी का जो फ्लैग था ना, जैसे इंडिया का फ्लैग है, अब तो स्पिनिंग व्हील है, तो वहाँ इसमें बीच में ऐसे चरखा था, तो चरखा became the flag of the INC. फिर बेसिकली हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए उनका बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन था।
और वो जो कम्युनलिज्म है उसको एंटी नेशनल और इनह्यूमन मानते थे। अंडर इन लीडरशिप जो है बहुत सारे जो नेशनल मूवमेंट हैं वो सिक्योर्ड हुए। 1918 में आप देखेंगे कि जो लैंडलॉर्ड्स हैं उनके अगेन जो चंपारण और खेड़ा में जो है गांधी जी का जो मूवमेंट था चंपारण खेड़ा का उन्नीस सौ अट्ठारह में, तो उससे क्या हुआ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो है प्रोविजन दिया फॉर द टैक्स पेमेंट। फिर नेशनल एनसीएम स्टार्ट हुआ, स्टार्टेड एनसीएम स्टार्ट हुआ नॉन कॉपरेशन, उसने एक गांधी एरा स्टार्ट किया जिसमें एक अवेयरनेस आई कि जो ब्रिटिश है उनको अपोज किया जा सकता है, मतलब उनके साथ नॉन कॉपरेशन किया जा, का, जा सकता है। फिर सीडीएम में जो है अवेकनिंग ऑफ मासेज हुई, जो नॉर्मल कॉमन पीपल थे उनको पॉलिटिक्स की रीच में जो है आ, लेके आया गया, तो पॉलिटिक्स की रीच में लेके आया गया। फिर उसके बाद अगस्त 1942 में जो क्विट इंडिया मूवमेंट आया, तो उससे जो है इमीडिएट मतलब उससे क्विट इंडिया मूवमेंट का मेन एम ये था कि जो ब्रिटिश रूल है उसका इमीडिएट जो है एंड किया जाए। फिर आफ्टर क्विट इंडिया मूवमेंट जो फ्रीडम स्ट्रगल है वो बहुत ज़्यादा इंटेंस हो गया, जो पूरी कंट्री है वो यूनाइटेड हो गई, मतलब जो भी अपनी कैपेसिटी में जितना कुछ कर सकता था उसने वो किया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद इसको ये सारा आपने लिख लिया क्या कंट्रीब्यूशन था, फिर उसके बाद इसको कंक्लूड कर देंगे कि अंडर हिज लीडरशिप जो मूवमेंट्स हैं, नेशनल मूवमेंट है, उनकी यूनिटी हुई और इट्स जो लोग हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क हार्ड किया और जो the cry for the Purna Swaraj जो है रेज हुआ after much sacrifice and efforts और immense contribution of Gandhi ji, India ने जो है अपनी इंडिपेंडेंस 15 अगस्त 1947 में हासिल कर ली। तो ये जो है हमने तीन क्वेश्चन करे हैं, आ, तो आप जो है रोज़ हम इसी तरह से इसको डिस्कस करेंगे। अगर इसमें आपको कोई भी मतलब अगर लग रहा है कि इसमें कोई भी कमी है या फिर कुछ और इम्प्रूव हो सकता है, कुछ अगर और इम्प्रूव हो सकता है, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि हम क्या इम्प्रूव कर सकते हैं इसमें, और ये सारी चीज़ें आप बताइए। तो क्वेश्चन जो है अराउंड 12 पीएम पे जो है मैं टेलीग्राम चैनल है उस पर पोस्ट करूँगी, और जो इसका अप्रोच है वो हम 8 से 9 बजे के बीच में जो है इसको वीडियो बनाएंगे। तो ये बेसिकली एक ओवरव्यू था, तो मतलब ओवरव्यू से तो ज़्यादा ही था कि मतलब इसमें काफ़ी हद तक आंसर्स को लिखने का तरीका था, काफ़ी अच्छे पॉइंट्स भी थे, मतलब ओवरव्यू तो नहीं था, एक अप्रोच से भी ज़्यादा ही था ये तो, लेकिन आपको इसको थोड़ा और मॉडिफाई करना है। तो मैंने तो ये कहीं भी एरो लगा दिया, पॉइंट ब्रेक कर दिए, तो आप इन सारी चीज़ों को देखना है, इसको अलाइन करना है अच्छे से और फिर अच्छी सी प्रेजेंटेशन देनी है, और ऐसे कटिंग नहीं करनी है। ये जो कटिंग हो रही है ना, तो ये एग्जाम में अवॉइड करना। अच्छा, तो चलिए फिर ठीक है, आप इस तरह से ही आंसर को लिखिए। हम इसको 50 दिन में हम कोशिश करेंगे अपना सिलेबस जो है अच्छे से कंप्लीट कर लें। और आपने अगर वो प्लान नहीं देखा है तो आप उस प्लान को देखिए, आप उस प्लान को देखेंगे तो इससे और ज़्यादा अच्छे से जो है वो इन सारी चीज़ों से और जुड़ पाएंगे। तो thank you and all the best.